प्यारे विद्यार्थियों, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं 1857 के विद्रोह के बारे में। 1857 के विद्रोह की शुरुआत 10 मई को मेरठ से हुई, लेकिन उससे पहले अगर मैं बात करूं मंगल पांडे साहब की, यस, मंगल पांडे वह व्यक्ति थे जिनका जन्म उत्तर प्रदेश बलिया जिले में हुआ था। उनके द्वारा सबसे पहले चर्बी वाले कारतूस के खिलाफ विद्रोह की शुरुआत की गई थी। उन्हें जैसे ही पता चला कि यहाँ पर इस कारतूस के अंदर चर्बी है जिसको दांत से खींचना पड़ेगा, इससे हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, तो उन्होंने उसी समय वहां पर दो अंग्रेज अधिकारी यूअर से और जो वहां पर खड़े हुए व्यक्ति थे उनकी हत्या कर दी। इसी के खिलाफ एक बहुत जबरदस्त जो है एक्शन लिया गया, उनकी वर्दी छीन ली गई, नौकरी छीन ली गई और उन्हें मृत्यु दंड जो है वह उसकी सजा सुनाई गई। कब दी गई उन्हें फांसी की सजा? उन्हें 29 मार्च 1857 को अंग्रेजों ने अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाई थी और 8 अप्रैल को मंगल पांडे साहब को फांसी की सजा दे दी गई, जबकि डेट इसकी 18 तारीख की तय हुई थी, लेकिन पहले ही 8 अप्रैल को ही इन्हें फांसी की सजा दे दी गई थी क्योंकि बहुत जबरदस्त बगावत जो है वह चारों तरफ फैलने लगी। अब बात करते हैं हम उत्तर प्रदेश मेरठ से। देखो, इनके सम्मान में सरकार के द्वारा डाक टिकट जारी किया गया है मंगल पांडे साहब को। हम सैल्यूट करते हैं जो इतने वीर क्रांतिकारी और न किसी से डरने वाले थे, सभी के सामने उन्हें उसी समय बाग और यूएसए की हत्या कर दी थी और इस प्रकार से विद्रोह धीरे धीरे फैलता चला गया। यह map most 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 important है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आपके एग्जाम में यूं क्यों 1857 के स्थान जैसे अंबाला है, मेरठ है, दिल्ली, बरेली, लखनऊ, ये सब बार बार एग्जाम में पूछ रहे हैं, तो इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लेना। अब हम चर्चा करते हैं विद्रोह की शुरुआत कैसे हुई। विद्रोह की शुरुआत शुरुआत जो है 10 मई 1857 को दोपहर बाद जो है 1857 मेरठ से शुरू हुई। मेरठ कहाँ है? यूपी के अंदर मेरठ से शुरू हुई। अब विद्रोही शुरुआत कैसे करेंगे? मैं आपको पढ़ाऊंगी तो मुझे कलम चाहिए। विद्रोही लड़ेंगे तो उन्हें क्या चाहिए? तोप, तोपें चाहिए, बंदूकें चाहिए, बम चाहिए। तो सबसे पहले शस्त्रागार को निशाना बनाया और वहां से गोला बारूद वगैरह इकट्ठे कर लिए। ये देखो, ये शस्त्रागार है, यहाँ पर ये सारे गोला बारूद है जहां इन्होंने अधिकार कर लिया और गोरों को निशाना साधा। सबसे पहला निशाना किसको साधा? गोरों को निशाना साधा, यानी जो अंग्रेज, गोरे का मतलब क्या है? जो अंग्रेज भारत पर अधिकार करके बैठे हुए थे, उन अंग्रेजों पर निशाना साधा, उनके बंगले, उनकी जो इमारतें हैं उनको तहस नहस कर दिया। अब चलते हैं आगे। अब और किसको इन्होंने तबाह कर दिया? देखो, भारत के ही लोग हैं, भारत की ही जगह है, हम क्यों हमारे ही देश को तोड़फोड़ करेंगे? ऐसी स्थान जहां हमारे भाई बंधु सजा काट रहे थे, जेल, अदालत जहां पर हमें सजा सुनाई जाती थी, अदालत है, और इसी के साथ साथ सरकारी दफ्तर जहां पर ये कागज है जिसमें हम पर इल्जाम है, हमारा राजस्व बकाया है, तो हम उसको खत्म ही कर देते हैं। जहां पर ये रजिस्टर पड़े हुए हैं, जहां पर ये बॉन्ड है जिस पर साइन किया हुआ है और हमारा राजस्व जो है बकाया बोल रहा है। तो चलो, ये सारी अंग्रेजी सत्ता के प्रतीक थे।
इन सबको जला दिया, तबाह कर दिया और इस प्रकार से यह विद्रोह फैल रहा था। अदालत, जेल, अदालत है, जेल है, सरकारी दफ्तर है, पूरा का पूरा हम देखेंगे आगे चल करके दिल्ली को भी पूरा अपने कंट्रोल में कर लेंगे। अभी तो हम मेरठ के अंदर है। मेरठ में यह विद्रोह इस प्रकार फैलता था। तो विद्रोह का ढर्रा आपको समझ में आ गया होगा। सबसे पहला शस्त्रागार जो है उसको निशाना साधते। फिर वहां से जब इनके पास हथियार आ जाते तो गोरों के जो भी, गोरों के जो भी मकान थे, गोरों के जो घर है, बंगले हैं, बंगले हैं, उनके साथ जो सामान है वहां पर। फिर उसके बाद अदालत की तरफ चलते, फिर उसके बाद जेल की तरफ चलते, फिर डाकखाने को निशाना बनाते, टेलीग्राम लाइनें काट देते, जो सड़कें हैं उनको भी उखाड़ फेंका, पुल को उखाड़ फेंका, सड़कें तोड़ दी। ऐसी इन्होंने चारों तरफ व्यवस्था जो है बिगाड़ी ताकि यहाँ की खबर दिल्ली तक पहुंच ही ना सके। इस प्रकार से विद्रोह जो है शुरू हुआ। यही ढर्रा सभी जगह रहेगा। विद्रोह का ढर्रा सेम इसी तरीके से दिल्ली में भी चलेगा, लखनऊ में भी चलेगा, कानपुर में भी चलेगा, बरेली में भी चलेगा और विद्रोही जो है चारों तरफ विद्रोह को फैला देंगे। अब बात करते हैं, शाम हो चुकी थी, एक टुकड़ी, एक जत्था कहाँ निकलता है? दिल्ली की तरफ, क्योंकि अभी भी दिल्ली में बहादुर शाह है, बादशाह है हमारा, नाम मात्र का ही सही, बूढ़ा ही सही, लेकिन हमारा बादशाह है। अगर हम चाहते विद्रोह को बादशाह के नाम से चलाया जाए ताकि वो लीगली वैलिड हो जाए, तो हमें उनसे ठप्पा लगवाना पड़ेगा। इसीलिए विद्रोही कहाँ चले गए? बहादुर शाह के पास। और कब, कितनी बज चुकी थी? सुबह हो चुकी थी, तड़का चार बजे का टाइम समझ लो, तीन चार बजे का टाइम था। बहादुर शाह सहरी करके उठे थे। ये सहरी क्या होता है? सूरज निकलने से पहले जो रमजान का महीना होता है उस समय क्या करते हैं? खाना खा लेते हैं, इसी को शहरी कहते हैं। तो शहरी करके उठे ही थे, उन्हें आवाज आई। उन्होंने कहा इतना हो हल्ला क्यों सुनाई दे रहा है, कौन है? फाटक पर जाकर देखा, देखो ये दिल्ली के लाल किले की फाटक पर, ये लाल किला यहाँ की फाटक पर ये विद्रोही पहुंच चुके हैं। और आवाज सुनाई दी। बहादुर शाह ने पता लगाया कि भाई कौन है, तो इन सिपाहियों ने बताया कि हम मेरठ के अंग्रेजों को मार कर आए हैं, क्योंकि वह हमें चर्बी वाले कारतूस दे रहे हैं, उसको दांत से खींचना पड़ेगा, उस पर गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई, इससे हिंदू मुस्लिम दोनों का धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, इसीलिए हम उनको मार कर आ गए, आप हमें आशीर्वाद दीजिए। अब ये सारी बातें चली रही थी, तभी तक एक जत्था और जो है, ये तो आए आए, एक जत्था और पहुंच गया। एक जत्था जो है यानी सेना की टुकड़ी, एक जत्था और जो है कहां पर आ गया? दिल्ली में लाल किले के अंदर प्रवेश कर जाता है। उसने बादशाह से आने की अनुमति भी नहीं मांगी। देखो बादशाह होते थे तो शिष्टाचार होते थे, मैं कम इन सर, आप बोलते हो ना स्कूल में, तो इसी प्रकार से दरबारी शिष्टाचार होते थे, उसका पालन नहीं किया, दूसरा जत्था भी अंदर पहुंच गया। दिल्ली की आम जनता भी साथ में पहुंच गई। उन्होंने अंग्रेजों को दिल्ली में भी मार गिराया। पूरी जो दिल्ली है वह अंग्रेजों के काबू से, नियंत्रण से बाहर हो चुकी थी। और इस प्रकार से दूसरा जत्था भी अंदर घुस गया और बहादुर शाह से कहा, बहादुर शाह अपना आशीर्वाद प्रदान करो। क्या बहादुर शाह आशीर्वाद प्रदान करना चाहता है? नहीं, बहादुर शाह आशीर्वाद प्रदान नहीं करना चाहता, वो डरावा है।
वह अंग्रेजों की गुलामी को स्वीकार कर चुका था, वो बूढ़ा हो चुका था। लेकिन एक तरफ खाई और एक तरफ कुआं, यह समझ लो, एक तरफ तो पहले ही सेना की एक टुकड़ी आ चुकी थी, सेना की एक टुकड़ी पहले ही आ चुकी थी, और दूसरी तरफ से दूसरी सेना की टुकड़ी ने भी एंटर कर लिया। दरबारी शिष्टाचार का कोई उन्होंने पालन नहीं किया, दूसरी टुकड़ी भी आ गई। और यहाँ पर यह ध्यान रखना, दिल्ली भी नियंत्रण से बाहर हो गया था। दिल्ली की आम जनता भी जो है, आम जनता भी जो है वह इन विद्रोहियों के साथ शामिल हो चुकी थी। इस प्रकार से बहादुर शाह को बिना मन से भी आशीर्वाद देना पड़ा। और अब इस विद्रोह को हम क्या देखते हैं, बहादुर शाह के नाम से चलाया जा सकता था, बहादुर शाह के नाम से इसको चलाना पॉसिबल हो गया, चलाया जा सकता था। इस प्रकार से क्लैप कर दो फटाफट से कि यस, अब हम इसको बहादुर शाह के नाम से चला सकते हैं, ये वैलिड हो गया, क्योंकि बहादुर शाह दिल्ली का बादशाह है, अंग्रेजों के हाथ से सत्ता दिल्ली में निकल चुकी थी, तो यह विद्रोह बिल्कुल लीगली वैलिड है। तो इसी खुशी के साथ मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि हम लेकर आए हैं बहुत ही शानदार दिवाली के अवसर पर आपके लिए गिफ्ट। दिवाली का त्योहार, खुशियों का त्योहार, रोशनी का त्योहार, मिठाइयों का त्योहार, आपको इन सारी खुशियों के साथ उत्कर्ष क्या लेकर आया है, डबल धमाका। लेकिन ध्यान रखना है, यह डबल धमाके का समय जो है वह सिर्फ चौबीस से तीस, चौबीस अक्टूबर से तीस नवंबर तक का कुछ विशेष ऑफर आपके लिए लाए हैं। क्या है यह विशेष ऑफर? तो हम दे रहे हैं उत्कर्ष एप में इलेवेंथ ट्वेल्थ के जितने भी ऑनलाइन कोर्सेज है उस पर 90% तक का Discount, और इसी के साथ बिल्कुल free spoken English advanced course, बिल्कुल बिल्कुल फ्री। कैसा लगा बताओ उत्कर्ष का यह तोहफा? आपके सपने को साकार करने के लिए हम यह सब कुछ लेकर आए हैं। चलिए इसी के साथ एकेडमिक सेशन 2024-25 utkarsh online tuition के अंदर क्या क्या प्राइस रहने वाली है, सिर्फ 24 अक्टूबर से 3 नवंबर तक ही यह प्राइस रहेगी, यह जरूर ध्यान रखना है। प्राइस क्या रहेगी, हिंदी इंग्लिश मीडियम, चाहे आपका सीबीएसई बोर्ड है, आरबीएसई बोर्ड है, यूपी एमपी या बिहार बोर्ड है। अगर आप आर्ट्स या साइंस के स्टूडेंट हैं तो 11th या 12th का कोर्स कोई भी ले लो, आपको सिर्फ और सिर्फ 2500 रुपए में मिलेगा, जो बहुत ज्यादा कम है। देखोगे 2500 रुपए बहुत ही कम चार्ज है और इसमें आपको फुल कोर्स जो है वह दिया जा रहा है। यह है आपका शानदार तोहफा दिवाली का। और अगर आप कॉमर्स लेते हैं तो यह उसकी प्राइस जो है मात्र 1800 रुपए रहेगी। अब बात करते हैं इसी के साथ साथ अगर आप प्राइम बैच लेते हैं, आप हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम का, सीबीएसई, आरबीएसई, यूपी, एमपी, बिहार कोई भी बोर्ड के हो, इलेवेंथ ट्वेल्थ का अगर आप कॉमर्स का या आर्ट्स साइंस का प्राइम बैच लेते हो तो प्राइम बैच क्या है भाई? प्राइम बैच में आपको क्रैश कोर्स भी मिलेगा, इसी के साथ साथ प्राइम बैच में आपको मॉडल पेपर भी मिलेंगे जो आपकी तैयारी को बहुत जबरदस्त धुआंधार कर देंगे। मॉडल पेपर करने से एग्जाम फोबिया खत्म हो जाएगा, एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं उसकी प्रैक्टिस हो जाएगी, टाइम मैनेजमेंट करना सीख जाओगे। तो यह प्राइम बैच अगर आप खरीदते हो तो वह सिर्फ और सिर्फ तीन हजार में पड़ेगा। यह भी सिर्फ तीन नवंबर तक ही ऑफर लगेगा, फिर इसकी प्राइस जो है एकदम से बढ़ जाएगी। तो यह उत्कर्ष दिवाली का डबल धमाका आपको दिया जा रहा है। इसी के साथ उत्कर्ष एकेडमिक सेशन 2024-25 Online Tuition के अंदर अगर आप एग्रीकल्चर का कोर्स लेते हो जो कि रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगा आपको, तो उसमें 11th और 12th के लिए प्राइस आपकी क्या रहेगी, अठारह सौ रुपए इसकी प्राइस रहेगी। और इसी के साथ साथ अगर आप इसका भी प्राइम बैच लोगे तो उसकी प्राइस जो है पच्चीस सौ रुपए रहेगी। यह भी ऑफर सिर्फ तीन नवंबर तक ही रहेगा, जो चौबीस अक्टूबर से शुरू हो जाएगा, तीन नवंबर तक रहेगा। तो बताओ कैसा लगा दिवाली का ऑफर, दिवाली का तोहफा? जल्दी से जल्दी इस तोहफे का फायदा उठाइए, बहुत सारे विद्यार्थियों तक इसको शेयर कीजिए ताकि वे विद्यार्थी जो उत्तम शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं लेकिन सामर्थ्यवान नहीं है, तो वह इतनी कम फी में अपने सपने को साकार कर सके। Happy Diwali to all of you. Thank you very much.